Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Pankaj Dhingra, a proud FinTramer and your faculty for uh, uh, आज तो मैंने सेशन देना ही नहीं है। बिल्कुल आज मैं क्लास देने के लिए नहीं आया हूं। आज मैं आया हूं आप लोगों के साथ एक गलती शेयर करने में, वो गलती जो बहुत सारे बच्चे ACCA करते समय कर जाते हैं, जिस वजह से वो बेचारे पास नहीं हो पाते हैं। मैं उस गलती को भी लेके आया हूं और मैं उस गलती के सोल्यूशन पे भी आया हूं कि वो सोल्यूशन क्या है जिससे वो गलती हमारी ना हो। बच्चे थोड़ा सा पीछे चलते हैं, क्लास टेंथ में चलते हैं, क्लास ट्वेल्थ में चलते हैं। जब हम टेंथ और ट्वेल्थ में थे, हम एनसीईआरटी भी करते थे, हम प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करते थे। हमारे ट्यूशन वाले सर या ट्यूशन वाली मैडम हमें बहुत सारे क्वेश्चन दे देते थे, हम वो भी कर डालते थे। हम पास्ट के टेन ईयर्स भी कर डालते थे सर, एंड what not. और जाते थे एग्जाम देने और स्कोर करके आते थे सर 90 सर 100, because हम 90 100 स्कोर करने की नीयत से जाते थे, इंटेंट से जाते थे। अब हम क्या करते हैं, हमने मार्क्स ही 50 लेने हैं, हम मेहनत ही 50 के लिए करते हैं। और एक गलती जो बहुत सारे बच्चे कर देते हैं इस कारण से, वो गलती है बच्चे प्रैक्टिस ना करना क्वेश्चंस की। हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करते हैं। हम क्या करेंगे, हम या तो सेशन सुन लेंगे या देख लेंगे, या हम सेशंस लाइव करेंगे, जो सर ने करा दिया वो देख लेंगे और बस सर प्रैक्टिस नहीं करेंगे। जिस वजह से बहुत सारे बच्चे, and if you go on the ACCA website you will get to understand this, that बहुत सारे बच्चे 50 मार्क्स से दूर रह जाते हैं, 45, 46, 47, 48 पे रह जाते हैं। ACCA अपनी एग्जामिनर रिपोर्ट में कैटेगरिकली बोलता है कि बच्चों ने प्रैक्टिस नहीं करी है, मॉक एग्जाम नहीं करे हैं, लास्ट एग्जामिनेशन रिपोर्ट्स को नहीं पढ़ा है एंड what not. ये गलतियां बहुत सारे बच्चे करते हैं जिसमें वो क्वेश्चंस को प्रैक्टिस नहीं करते हैं। अगर बच्चों से पूछो तो बहाने बहुत सारे हैं। बहाने क्या मिलेंगे? शायद बहाने भी नहीं, शायद रियलिटी भी है, because ऐसी चीजें मिलेंगी कि जब हम टेंथ और ट्वेल्थ में थे तब तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई थी। अब हमारे पास क्या है सर, हमारे पास ऑफिस भी है सर, हम सिर्फ ACCA नहीं कर रहे, साथ में कुछ और भी कर रहे हैं, शायद से सर सीए भी कर रहे हैं, शायद से सर ग्रेजुएशन भी कर रहे हैं, शायद से सर नौकरी भी कर रहे हैं, तो सर उतना टाइम होता ही नहीं है, तो हम इतने सारे क्वेश्चन तो प्रैक्टिस कर ही नहीं सकते और अपने हाथ से तो बिल्कुल नहीं कर सकते। तो क्या करना चाहिए? FinTram Global, the approved learning partners for ACCA, आपके पास एक सोल्यूशन लेके आया है। Solution of video question marathon. Sir video question marathon ये क्या होता है? बच्चे ऐसा है, सबसे अच्छी चीज क्या याद रहेगी आपको, या सबसे ज्यादा चीज क्या याद रहेगी आपको? सर एक वीडियो। अगर किसी भी चीज का हमें वीडियो मिल जाता है ना, तो सर हमारे दिमाग में वो रजिस्टर हो जाता है और हम उसे कभी नहीं भूलते हैं। ये साइंटिफिकली भी प्रूवन है। तो हमने क्या किया है, हमने वीडियो क्वेश्चन मैराथन तैयार किए हैं ACCA के सब्जेक्ट्स के लिए, जहां पे हमने क्वेश्चंस को खुद कराया है।
खुद कराया है, डिटेल में कराया है, सारी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ कराया है, जिसमें छोटे question, concept questions, comprehensive questions, past examination questions सबको इंक्लूड किया है, ताकि आपके लिए उस चीज पे टाइम लगाना बहुत आसान हो जाए, बिकॉज आप उसे कहीं भी कैसे भी देख सकते हैं और वो इतना डिटेल आउट हो कि आपको वो सारी इंफॉर्मेशन दे that is needed by you for the purpose of clearing this exam. Example के तौर पे मैं स्ट्रैटेजिक बिजनेस लीडर एग्जाम, जो कि एसबीएल एग्जाम है, मैं उसके क्वेश्चन मैराथन के बारे में बताता हूं। एसबीएल के क्वेश्चन मैराथन के अंदर हम लोगों ने आपको वो सारी टिप्स एंड ट्रिक्स दी जो आपको चाहिए from the standpoint of clearing this exam. जैसे, जैसे आपको सर कौन-कौन सी प्रोफेशनल स्किल्स चाहिए, तो वो सारी प्रोफेशनल स्किल्स के ऊपर हमने वीडियो फॉर्मेट में आपको बताया कि आपको क्या चाहिए। फिर सर हमने कॉन्सेप्ट क्वेश्चंस पे सारे वीडियो बना दिए कि कैसे कैसे कॉन्सेप्ट क्वेश्चन लीडरशिप से लेकर स्ट्रैटेजी से लेकर एंड व्हाट नॉट, हमने उस सब पे वीडियोस बनाए जो आपको चाहिए from the standpoint of understanding the concept, तो वो भी हो गया। फिर हमने सर एग्जाम स्टैंडर्ड क्वेश्चंस पे काम किया, एग्जाम स्टैंडर्ड क्वेश्चंस दिए और सर हमने पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस भी दे दिए। पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस को भी वीडियो में एक एक करके देख डाला कि कैसे सॉल्व करेंगे, क्या-क्या चीजों को ध्यान रखना होता है, एग्जामिनर को क्या-क्या चीजें चाहिए होती हैं, क्या-क्या चीजें वो पसंद नहीं करता है, फॉर्मेट्स कैसे होते हैं सर, कौन-कौन से फॉर्मेट्स फॉलो करने होते हैं, रिपोर्ट क्या सर, मेमो क्या सर, एक एक फॉर्मेट को देखा, एक एक प्रोफेशनल स्किल को देखा, एग्जामिनर की लाइकिंग और डिसलाइकिंग को देखा, पास्ट एग्जामिनेशन रिपोर्ट के कमेंट्स को भी इंक्लूड कर लिया कि वहां क्या-क्या गलतियां हुई थी, ताकि हम आपको सब कुछ वीडियो फॉर्मेट में बता सकें, वो गलतियां ताकि आपसे ना हो। ये तो बात करी बेटे मैंने स्ट्रैटेजिक बिजनेस लीडर की। हमारे पास हर सब्जेक्ट के स्ट्रैटेजिक बिजनेस लीडर से लेकर नॉलेज लेवल तक तक के सब्जेक्ट्स के हमारे पास क्वेश्चन मैराथन तैयार हैं, जो हम एज ए फिनट्रैम अपनी क्लासेस के साथ बच्चों को फ्री में देते हैं। बट अब बात आती है वो बच्चों की जो मेरे बच्चे खुद पढ़ रहे हैं, जिन्हें लगता है उन्हें खुद पढ़ना चाहिए, या वो किसी और से पढ़ चुके हैं, या उन्होंने पहले एग्जाम दिया था और किसी भी कारणवश उनका एग्जाम क्लियर नहीं हो पाया। उनके लिए भी FinTram has opened the doors in terms of you know thinking about this from the question marathon standpoint. ये क्वेश्चन मैराथन उनके लिए भी अवेलेबल है by just paying a nominal amount to FinTram. They can also get to see this sitting right away at their home. करना क्या है आपको, यू मैं सारी डिटेल वीडियो में नीचे दे रहा हूं। You just have to contact the FinTram and get to in touch, get in touch with them in terms of getting the details of the respective question marathon and get that going, और पढ़ो और फटाफट से एग्जाम कर, को क्लियर करके आगे निकल जाओ। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर दो और सब्सक्राइब तो बच्चे करना ही करना है, बिकॉज ये सारे अपडेट्स आपके पास आते रहेंगे, जितने भी ACCA के अपडेट्स होंगे, ताकि आपके पास फटाफट से पहुंच जाएं। With that, this Pankaj Dhingra signing off.